हेलो दोस्तों, कैसे हो? तो दोस्तों आज के इस नए वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूँ। तो दोस्तों इस वीडियो में लोग बात करने वाले bangladeshpremierleague के थर्ड मैच के बारे में, जो कि होने वाला है कोमिला विक्टोरियंस वर्सेस सिलहट सनराइजर्स, इन दोनों टीमों के बीच में। दोस्तों ये मैच दोपहर को 12 बजे स्टार्ट होगा। वेन्यू होने वाला है Shere Bangla national cricket stadium Dhaka. तो दोस्तों ये थर्ड मैच है, दोनों Teams का ये फर्स्ट मैच रहने वाला है, ठीक है, क्योंकि कल दो मैचेस हुए थे, फर्स्ट डे था कल का टूर्नामेंट का और ये आज का सेकंड डे, ठीक है। इंटरेस्टिंग मैच है, दोनों Teams में बहुत इंटरेस्टिंग प्लेयर्स अवेलेबल है, तो एक बहुत अच्छा मैच जा सकता है। कल दो मैचेस खेले थे हम लोग, दोनों में से फर्स्ट मैच हमारे लिए बहुत ज़बरदस्त रहा था, सेकंड मैच उतना अच्छा नहीं रहा था, उसका रीजन भी मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले करोगे क्या, Telegram Channel से जुड़ना। अब देखो telegram पे क्या हो रहा है आपको समझ में आ ही गया होगा, कल बहुत सारे चैनल्स डिलीट हो चुके हैं, तो दोनों चैनल्स की आपको लिंक मिल जाएगी। मेन चैनल की लिंक भी मैं आपको दे दूंगा और बैकअप चैनल की लिंक भी आपको दे दूंगा। अगर मेन चैनल की लिंक काम नहीं करती, अगर मेन चैनल डिलीट हो गया होगा तो आप लोग बैकअप चैनल को भी ज्वाइन हो जाना, ठीक है। Telegram चैनल्स की लिंक आपको telegram कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट में मिलेगी, तो दोनों लिंक्स ट्राई करके देखना, जहाँ पे भी आप लोग ज्वाइन हो जाओ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं रहेगी। पिच रिपोर्ट की बात करें दोस्तों तो ढाका में कल दो टाइप की पिचेस देखने को मिली। ये तो जो हम लोगों ने पिछले कुछ मैचेस में यहाँ पे देखने को मिला था कि स्लो पिचेस थी, ड्राई पिचेस थे, स्पिनर्स को बहुत हेल्प था, बैटर स्ट्रगल कर रहे थे। सेम टाइप के पिच कल के फर्स्ट मैच में देखने को मिली, जहाँ पे स्पिनर्स ने निकाली एट विकेट्स, पेसर्स को मिली पाँच विकेट्स और स्कोर देखो 125 ही बना पाए थे चट्टोग्राम और फॉर्चून बारिशाल ने चेस कर लिया था और यहाँ पे बैटर्स ने एक्चुअली स्ट्रगल किया था। फिर अगला मैच जो हुआ था सेकंड मैच, वहाँ पे मिनिस्टर ग्रुप ऑफ ढाका ने 183 बना दिए थे और एक्चुअली खुलना टाइगर्स ने चेस कर लिया था, 186 बना दिए थे, जिसमें स्पिनर को सिर्फ एक विकेट था पूरे मैच में, एट विकेट पेसर्स को मिले थे। तो पूरा कंप्लीट अलग ये मैच देखने को मिला। यहाँ पे बिल्कुल रन नहीं बन रहे थे, स्पिनर्स डोमिनेट कर रहे थे। यहाँ पे अच्छे खासे रन बने, तगड़े रन बने, चेस भी हो गया और स्पिनर को सिर्फ एक विकेट मिला। सेम वेन्यू है बट मुझे लगता है कि दो अलग अलग पिचेस पे मैचेस हुए थे, तो इसी वजह से कुछ अलग आपको देखने को मिला था। कल के दिन में मुझे लगता है कि इस मैच में अगेन स्पिनर्स का रोल इंपॉर्टेंट रहेगा और मेरे हिसाब से फिर से बैटर स्ट्रगल कर सकते हैं। इसका कोई कंफर्मेशन नहीं है, जस्ट हम लोग प्रेडिक्ट करके चलेंगे बट ठीक है। और हम लोग कुछ इस तरीके से टीम बनाने की मोस्टली कोशिश करने वाले हैं। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कोमिला विक्टोरियंस की। तो कुछ इस तरीके से इनका पूरा स्क्वाड है, ऊपर नीचे चेंजेस हो सकते हैं, लोग किस तरीके से अपनी टीम खिलाते हैं देखने लायक बनेगा, ठीक है। और ओवरसीज प्लेयर्स देखो, इनके पास फैफ डुप्लेसिस है, कैमरन डेलपॉट है, करीम जनात है, सुनील नारायण है और ऑश्ने थॉमस है। ऑश्ने थॉमस शायद आपको खेलते हुए दिख जाए करीम जनात के जगह पे, ये चेंज आपको होते हुए दिख सकता है। ये टीम में सॉलिड है because इनके पास मुस्तफिजुर रहमान भी है और डेथ डेथ ओवर स्पेशलिस्ट। तो ये टीम स्ट्रांग लग रही है, इनके पास अच्छे बैटर्स है, इनके पास अच्छे बॉलर्स है और ये बहुत बैलेंस टीम लग रही है। उसके बाद बेंच पे भी इनके पास अच्छे प्लेयर्स है, इन पे फोकस करना। महमूदुल हसन जो है ये आपको इस मैच में खेलते हुए दिख सकते हैं, इनके स्टैट्स बहुत इंप्रेसिव है, ये आपको शायद से खेलते हुए दिखे। परवेज हुसैन, इन्होंने रिसेंटली 2020 में एक बढ़िया हंड्रेड लगाया था, तो इन पे थोड़ा सा फोकस करना, ठीक है। बात करते हैं दोस्तों स्टैट्स की, तो आपको हर प्लेयर के ओवरऑल स्टैट्स देखने को मिल जाएंगे, तो बिल्कुल चेकआउट कर सकते हो। लिटन दास के स्टैट्स आपको देखने को मिलेंगे, टेस्ट मैचेस में बहुत अच्छे फॉर्म में थे, बट शॉर्टर फॉर्मेट में इनका फॉर्म थोड़ा सा नीचे है। फैब के तो फैब को अच्छे से जानते ही हो। इमरुल का इसने लास्ट ईयर बहुत अच्छा किया था, देख के चलोगे, बहुत एक्सपीरियंस इनके पास भी। कैमरन डेलपोर्ट के पास बहुत सारा एक्सपीरियंस है, ऐसे प्लेयर है जिन्होंने 254 टी ट्वेंटी मैचेस खेले हैं, बट एक भी कोई भी एक भी इंटरनेशनल मैच नहीं खेला, टी ट्वेंटी भी नहीं, ओडीआई भी नहीं और टेस्ट भी नहीं। मोमिनुल हक के टेस्ट टीम के कैप्टन है बांग्लादेश के, क्वालिटी बैटर है, ऑब्वियसली नंबर चार नंबर पाँच पे आएंगे। करीम जनात एज ऑलराउंडर खेलते हुए आपको दिख सकते हैं, बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से पॉइंट दे सकते हैं। सुनील नारायण ऑब्वियसली बहुत अच्छे से जानते हो, तो इनका रोल इंपॉर्टेंट रहेगा। अबू हैदर रोनी के थोड़े खेलने के चांसेस कम है, सेवेंटी फाइव मैचेस में फिफ्टी नाइन विकेट है, left arm fast medium. Shahidul Islam, इन पे थोड़ा फोकस करो, थर्टी एट मैचेस में फिफ्टी फाइव विकेट्स इनके नाम पे है। तनवीर इस्लाम देखो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, 24 मैचेस में 26 विकेट से इकोनॉमी देखो 6 से भी कम की इनकी इकोनॉमी है, ये भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। और मुस्तफिजुर रहमान को तो आप लोग बहुत अच्छे से जानते ही हो। बेंच पे ऑस्टिन थॉमस, इनको आप लोग बहुत अच्छे से जानते हो, हो सकता है आपको खेलते हुए दिख जाए। मेहदी हसन ये राइट आर्म फास्ट मीडियम है, दो मेहंदी हसन है वो ऑफ ब्रेक स्पिनर से, और ये मेहंदी हसन है राइट आर्म फास्ट मीडियम है, ठीक है। मैं महमूदुल हसन जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला इन पे फोकस करना। रिसेंटली इन्होंने न्यूजीलैंड के सामने टेस्ट क्रिकेट टेस्ट मैचेस भी खेले थे, वहाँ पे भी अच्छा करके आए। इनका 39 का करियर एवरेज है, तो क्वालिटी बैटर है, शायद आपको ओपन करते हुए दिख सकते इस मैच में, देख के चलोगे। आरिफुल हक के ट्वेंटी का ट्वेंटी टू का एवरेज है। महीदुल इस्लाम है, ठीक प्लेयर है, उतने ज़्यादा इंप्रेसिव स्टैट्स है नहीं। परवेज हुसैन, इन्होंने हंड्रेड लगाया था 2020 में, देख के चलना। सुमन खान है 23 मैचेस में 28 विकेट से राइट आर्म मीडियम है, और नहीदुल इस्लाम है right arm off break spinner है, 53 मैचेस में 339 रन्स भी है और 31 विकेट्स भी इन्होंने अब तक निकाली है। सो, मुझे लगता है इंपॉर्टेंट पिक में मुस्तफिजुर रहमान इंपॉर्टेंट है, सुनील नारायण सेकंड, करीम जनात अगर खेलते हैं तो third, Cameron Delport fourth and Faf du Plessis and Liton Das. ये चार पांच प्लेयर जो इनके बहुत इंपॉर्टेंट है। डिफरेंशियल प्लेयर्स में शोहिदुल इस्लाम है, तनवीर इस्लाम है, ये दो प्लेयर्स पे थोड़ा सा फोकस करना जिनका सिलेक्शन कम है, बट आपके लिए गेम चेंजर पिक्स बन सकते हैं। अब दोस्तों हम लोग बात करते हैं सिलहट सनराइजर्स की, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से इनका पूरा स्क्वाड है। अब कौन से 11 प्लेयर्स खेलेंगे ना, जज करना एक्चुअली मुश्किल बनता है बिकॉज इनका ये फर्स्ट मैच है। फिर भी लेंडल सिमंस और मोहम्मद मिथुन मेरे हिसाब से ओपन करते हैं आपको दिख सकते हैं। अनामुल हक जो इनके कैप्टन है वन डाउन आ सकते हैं। कॉलिन इंग्रम, रवि बोपारा मेरे हिसाब से middle order lower order handle करेंगे। मोसादिक हुसैन इनके पास एज अ फिनिशर है। फिर इनके पास बॉलर्स अच्छे हैं, तस्किन अहमद इनके पास, केसरिक विलियम्स इनके पास, अल अमीन हुसैन इनके पास, तो तीन अच्छे पेसर्स है। और स्पिन सेक्शन मेरे हिसाब से नजमुल इस्लाम इस्लाम और सोहाग गाजी हैंडल करते हुए दिख सकते हैं।
बेंच पे भी इनके पास ठीक ठाक प्लेयर से अब देखने लायक बनेगा कौन खेलता है। डेवन थॉमस भी इनके पास है, बट थोड़े मुझे लगता है इनके खेलने के चांसेस कम रहेंगे। इनके पास सिराज अहमद भी है, यूएई के प्लेयर है, अच्छे left arm fast medium bowler है, देख के चलोगे। अब देखो लेंडल सिमंस के ओवरऑल स्टैट्स देख लो, बट रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा नहीं, स्पिनर फ्रेंडली पिच रहेगी तो स्ट्रगल कर सकते हैं। मोहम्मद मिथुन को अच्छे से जानते हो, बांग्लादेश के लिए रेगुलर क्रिकेट खेलते हैं। अनामुल हक है, 22 का इनका करियर एवरेज है, वन डाउन आ सकते हैं, दोनों विकेट कीपर है, बट मेरे हिसाब से मोहम्मद मिथुन के विकेट कीपिंग करने के थोड़े ज़्यादा चांसेस रहेंगे। कॉलिन इंग्रम को बहुत अच्छे से जानते हो, 28 का एवरेज है, अच्छे क्वालिटी प्लेयर है, थोड़ी बहुत बॉलिंग कभी कभी कर लेते हैं, बट मोस्टली आपको बैटिंग से पॉइंट देंगे। रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा है नहीं, ये भी थोड़ा देख के चलोगे। रवि बोपारा कुछ मैचेस इन्होंने लंका प्रीमियर लीग में खेले तो वहाँ पे अच्छे रन बनाए थे, 34 not out, 59 not out, 47 run, तो अच्छे रन बना के आए, बाकी एक्सपीरियंस की कोई कमी है नहीं। मोसादिक हुसैन हुसैन एक अच्छे प्लेयर है, बैटिंग तो अच्छी करते हैं, साथ ही साथ आपको बॉलिंग दे देते हैं, राइट आर्म ब्रेक स्पिनर है, 35 विकेट्स निकाल चुके हैं और करीबन 22 के एवरेज से 1500 से ज़्यादा रन बना चुके हैं। तस्किन अहमद है, 103 मैचेस में करीबन देखोगे तो 114 विकेट्स निकाल चुके हैं, रिसेंट फॉर्म भी तगड़ा है। केसरिक विलियम्स को आप बहुत अच्छे से जानते हो, ये वेस्ट इंडीज़ के प्लेयर है, क्वालिटी डेथ और स्पेशलिस्ट है और विकेट्स यहाँ पे निकाल सकते हो। यहाँ पे इनका जो बॉलिंग एक्शन, इनकी जो बॉलिंग स्टाइल है, इस पिच को सूट कर सकती है। अल अमीन हुसैन है, ये भी एलपीएल खेल के आए हैं, पाँच मैचेस में उन्होंने पाँच विकेट्स निकाली, इनके पास भी बहुत सारा एक्सपीरियंस है। Najmul Islam left arm orthodox sixty wickets, Sohag Gazi right arm off spinner sixty three wickets. Bench पे चलते हो तो जुबैर हुसैन है, right arm leg break spinner, शायद आपको यहाँ पे खेलते हुए दिख जाए। आलोक कपाली बहुत एक्सपीरियंस है, बट थोड़े खेलने के चांसेस कम। नादिब चौधरी है, इनके थोड़े खेलने के चांसेस कम। शफीकुल हयात के भी खेलने के चांसेस कम है। सुंजामुल इस्लाम, ये भी लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, ठीक है। डेवन थॉमस के थोड़े खेलने के चांसेस कम रहेंगे, देख के चलोगे। और अगर खेलते तो मोस्ट लाइकली ओपन कर सकते हैं। मुख्तार अली है, right arm fast medium, 75 wickets निकाल चुके, एक्सपीरियंस अच्छा खासा। सिराज अहमद है, इन्होंने एलपीएल में देखोगे तो पिछले पाँच मैचेस में निकाली है छः विकेट्स, ये थोड़ा सा देख के चलना, ये आपको खेलते हुए दिख सकते हैं। और मिजानुर रहमान है, ठीक प्लेयर है, इनके थोड़े से खेलने के चांसेस कम रहेंगे। तो दोस्तों इस टीम में अगर देखोगे तो तस्किन अहमद, केसरिक विलियम्स और अल अमीन हुसैन, ये तीनों पेसर्स ने, ये तीनों इंपॉर्टेंट पेसर्स है। बैटिंग में देखोगे तो मेरे हिसाब से यहाँ पे अनामुल हक, रवि बोपारा, मोसदिक हुसैन और मोहम्मद मिथुन, ये जो तीन चार बैटर्स, इनका रोल बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। कॉलिन इंग्रम, लेंडल सिमंस ये ओवरसीज प्लेयर्स है, अच्छे प्लेयर्स है, बट ना थोड़ा सा स्पिनर्स के सामने स्ट्रगल कर सकते हैं और इनका ओवरऑल फॉर्म भी उतना अच्छा है नहीं, तो ये थोड़ा सा नोट करके चलना। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं एक्सचेंज 22 की, तो ओपन कर लेते हैं मैच सीवी वर्सेस एसएस का, ठीक है। तो इसमें अगर देखोगे तो कौन से अच्छे प्लेयर्स निकल के आ रहे हैं, ठीक है। तो लेंडल सिमंस को आप लोग सेल कर सकते हो, 28 में ओपन कर सकते हो। अगर स्पिनर फ्रेंडली पिच रही फिर से, जो कल फर्स्ट मैच में थी उस टाइप की, तो ये जल्दी आउट हो सकते हैं, तो इनको सेल आप लोग डेफिनेटली कर सकते हो। यहाँ पे अगर देखोगे तो केसरिक विलियम्स का मैंने एक शेयर 26 में बाई किया है, एक मैंने अल अमीन हुसैन का शेयर बाई किया है, तो दोनों का एक एक शेयर ले सकते हो, इससे ज़्यादा भी ले सकते हो। उसका अगर देखोगे तो लिटन दास को सेल करने का रिस्क ले सकते हो, बट जो थोड़ा सा ज़्यादा हाई रिस्क हो जाएगा तो थोड़ा सा देख के चलोगे। इसके अलावा देखो मोइन अली आपको यहाँ पे दिखेंगे, बट मेरे हिसाब से ये अवेलेबल नहीं है। I think ये वेस्ट इंडीज़ गए हुए हैं, इंग्लैंड वेस्ट इंडीज़ के सामने T twenty matches ODI matches खेलने के लिए, तो शायद अवेलेबल नहीं रहेंगे। अगर अवेलेबल है तो भैया फिर तो बहुत इंपॉर्टेंट पिक है, बट मेरे हिसाब से अवेलेबल नहीं है, ठीक है। उसका अगर देखोगे तो और कोई ऑप्शन है नहीं वैसा कोई बाई करने जैसा, बट मैंने आपको जो बाई सेल के पिक्स बताए उनको आप लोग डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो। तो दोस्तों प्रीमियम मल्टी बैगर में यहाँ पे सुनील नारायण पे इन्वेस्ट कर सकते हो, ठीक है, क्योंकि स्पिन स्पिनर्स को हेल्प मिलेगा तो यहाँ पे विकेट्स निकाल सकते हैं। मोइन अवेलेबल नहीं है और ये तीनों मेरे हिसाब से थोड़ा सा अगर स्ट्रगल कर जाते हैं तो सुनील नारायण थोड़े से ज़्यादा पॉइंट्स देके जा सकते हैं। दोस्तों बेस्ट एप्लीकेशन है, रेगुलरली हम लोग विन कर रहे हैं। कल चार, चार से पाँच मैचेस हम लोगों ने यहाँ पे कवर किए थे और ऑलमोस्ट हर में हमें हर मैच में हमें प्रॉफिट मिला था। तो यार बिल्कुल मिस मत करो, बेस्ट एप्लीकेशन है, जो प्लेयर आपको अच्छा लग रहा है उस पर इन्वेस्ट कर सकते हो। और अगर आप ये खेलना चाहते हो इस एप्लीकेशन को तो एप्लीकेशन की लिंक आपको कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट पे मिल जाएगी। कोई भी टेंशन नहीं है, कोई भी फ्रॉड नहीं है, बिल्कुल ट्रस्टेड एप्लीकेशन है। और अगर आप लोग खेलोगे तो आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा, ये मैं आपको गारंटी से कहता हूँ। तो जल्दी से डाउनलोड करो और खेलना स्टार्ट करो। दोस्तों बनाते हैं स्मॉल लीग की टीम, बट ग्रैंड लीग पे मेनली फोकस करके चलो, बिकॉज दोनों टीम्स का फर्स्ट मैच और कल आप लोग समझ गए होंगे कि ये लोग अच्छे से इनका स्क्वाड भी अनाउंस नहीं करते, ये लोग अच्छे से अपनी प्लेइंग इलेवन प्रोवाइड नहीं करते, बैटिंग ऑर्डर भी अच्छे से प्रोवाइड नहीं करते, बिकॉज थोड़ा सा लो स्टैंडर्ड टूर्नामेंट है। तो यार अगर बैटिंग ऑर्डर नहीं मिलती ना तो वो चीज़ बहुत ज़्यादा हर्ट करती है, और गलत अगर बैटिंग ऑर्डर आ जाए तो और भी ज़्यादा हर्ट करता है। तो ये थोड़ा देख के चलो, स्टार्टिंग के कुछ मैचेस में मतलब हर टीम का एक एक मैच हो जाता है तो हमें पता चल जाएगा कि ये किस माइंडसेट के साथ, किस बैटिंग ऑर्डर के साथ खेल रहे हैं। तो ग्रैंड लीग पे मेनली फोकस करोगे तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, ठीक है। अब देखो विकेट कीपर सेक्शन में आपको बहुत सारे प्लेयर्स मिलेंगे जिसमें खेलना खेलने वाला कौन है, लिटन दास खेलेंगे, मोहम्मद मिथुन खेलेंगे, अनामुल हक खेलेंगे। मेरे हिसाब से ये तीनों आपको खेलते हुए दिख सकते हैं। मोहम्मद इस्लाम एनकॉन एनकॉन के खेलने के चांसेस कम है, डेवन थॉमस के खेलने के चांसेस कम है। अब यहाँ पे मैं लिटन दास को लेके चल रहा हूँ और बाकी जो भी खेलेगा लाइक मोहम्मद मिथुन एक अच्छे प्लेयर है, अनामुल हक एक अच्छे प्लेयर रहेंगे यहाँ पे सिलेक्ट करने के लिए। अब चलते बैटिंग सेक्शन में, यहाँ पे लेंडल सिमंस है, फैफ डुप्लेसिस है, कॉलिन इंग्राम है, पब्लिक इन तीनों के साथ एक्चुअली आ रही है। इन तीनों के साथ जाना कोई गलत बात वैसे है नहीं, बट लेंडल सिमंस का उतना अच्छा फॉर्म नहीं, स्पिनर्स के सामने स्ट्रगल करेंगे तो मैं इनको छोड़ रहा हूँ। प्लस मुझे थोड़े क्रेडिट्स भी मैनेज करने थे तो उस हिसाब से मैं इनको छोड़ के चलूँगा। उस पे कैमरन डेलपॉट है, जब चलते हैं लंबा चलते हैं और क्वालिटी बैटर है। इमरुल काइज है, अच्छा खेलते हैं, वन डाउन या फिर टू डाउन आ सकते हैं। मोमिनुल हक अगर टॉप फोर में दिखेंगे तो इनका सिलेक्शन बहुत कम है और आपके लिए गेम चेंजिंग पिक बनेंगे, ठीक है। अब इनके अलावा थोड़ा नीचे आते हो ना तो यहाँ पे महमूदुल हसन जो है, इनका सिलेक्शन ओनली टू परसेंट है, करियर का इनका थर्टी नाइन और फोर्टी का एवरेज है और सॉलिड बैटर है, ओपन कर सकते हैं अगर ये खेलते हैं। इन पे फोकस करना, ये स्मॉल लीग पिक आपके लिए बनेंगे और ग्रैंड लीग में गेम चेंजर बन सकते हैं। इन पे आप लोग बिल्कुल रिस्क ले सकते हो अगर ये खेलते हुए दिखे। परवेज हुसैन ने रिसेंटली हंड्रेड लगाया था तो ये पे तो इस, इन पे थोड़ा फोकस करना, टैलेंटेड प्लेयर है, क्वालिटी प्लेयर है और अगर खेलते हुए दिखे ग्रैंड लीग में रोटेबल प्लेयर रहेंगे, हयात मेरे हिसाब से खेलने वाले, ठीक है। तो यहाँ से अगर थर्ड बैटर लेने की बात आए तो अगर महमूदुल हसन जॉय खेलते तो मैं इनको डायरेक्टली पिक कर लूँगा। अगर ये नहीं खेलते हैं तो फिर हम लोग इमरुल काइस, मोमिनुल हक, डेलपोर्ट तीनों में से कोई एक लेंगे जो टॉप फोर में, मतलब जो भी ऊपर बैटिंग करेगा इन तीनों में से हम लोग उसको पिक करके हमारी टीम में रख लेंगे, ठीक है। अभी के लिए मैं क्या करूँ, अभी के लिए कैमरन डेलपोर्ट के साथ चल रहा हूँ।
और चलते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में। अब यहाँ पे मोइन अली का जरूर नाम है, हाई सिलेक्शन भी है, बट मुझे लग रहा है कि ये अवेलेबल नहीं है इस मैच के लिए, बिकॉज ये आई थिंक वेस्ट इंडीज में है और कुछ मैचेस शायद से मिस करेंगे ऐसा मुझे लग रहा है। तो अभी के लिए मोइन अली को मैं छोड़ के सुनील नारायण को ले रहा हूँ, रवि बोपारा को ले रहा हूँ, मोसादेक हुसैन को भी ले रहा हूँ, बिकॉज मोसादेक हसन एक इंपॉर्टेंट बैटर रहेंगे, थोड़ी बहुत बॉलिंग देंगे। और यहाँ पे है करीम जनात, बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों दे देते हैं, तो उस हिसाब से इंपॉर्टेंट पिक है। आलोक कप्पाली मेरे हिसाब से खेलने के चांसेस कम, सोहाग गाजी खेलेंगे मोस्टली आपको बॉलिंग से पॉइंट देंगे। मुख्तार अली के अच्छे पेसर खेलते हुए दिख सकते हैं आपको। और यहाँ पे है आई थिंक सोहाग खान होने चाहिए ये, ठीक है, if I am not wrong, ये भी एक अच्छे पेसर है सुमोन खान, देख के चलोगे। अनामुल हक है, थोड़े खेलने के चांसेस इनके कम रहेंगे, ठीक है। अभी के लिए करीम जनात को लेते हैं और चलते हैं बॉलिंग सेक्शन में। मुस्तफिजुर रहमान एक ऑब्वियस पिक है, बिल्कुल मैं मिस नहीं करना चाहता, ठीक है। कैसरिक विलियम्स से विकेट कीपिंग ऑप्शन है, तो भैया मैं इनको डेफिनेटली अपनी टीम में रख के चलूँगा, ठीक है, विकेट टेकिंग ऑप्शन है। अल अमीन हुसैन पब्लिक ने इनको लिया है बिकॉज थोड़े से क्रेडिट्स मैनेज हो जाते हैं, ये भी विकेट टेकिंग ऑप्शन है। और उसका देखोगे तो यहाँ पे इस्लाम स्पिनर देख के चलोगे, ऑस्टिन थॉमस अगर खेलते एक अच्छे पिक रहेंगे। तस्कीन अहमद का सिलेक्शन देखो बहुत कम है और ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, ये गेम चेंजिंग पिक बन सकते हैं आपके लिए स्मॉल लीग में भी और ग्रैंड लीग में भी। इन पे आप लोग फोकस कर सकते हो, इनको अपनी टीम में आप लोग बिल्कुल रख सकते हो। अब इनके अलावा अगर नीचे चलते हो ना थोड़ा सा डायरेक्टली, तो यहाँ पे आपको मिलेंगे तनवीर इस्लाम, जो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर है, और जो सामने वाली टीम है ना सिलहट, सारे के सारे राइट हैंडेड बैटर बैटर से उनके सामने इनका रोल बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, ये थोड़ा देख के चलोगे। शिराज अहमद जो यूएई के प्लेयर अच्छे पेसर है, लेफ्ट आर्म फास्ट मीडियम, ये भी एक अच्छा काम करते कर सकते हैं आपके लिए, तो इनको भी आप लोग ग्रैंड लीग में जरूर रोटेट करोगे। अभी के लिए मैं तनवीर इस्लाम को तो डेफिनेटली लेके चलूँगा as a left arm orthodox spinner. अब एट पॉइंट फाइव क्रेडिट्स बचते हैं, तो आप लोग आप यहाँ पे अल अमीन हुसैन ले सकते हो, या तो अगर आप लोग देखो तो कोई और प्लेयर ले चुके। एक्चुअली मुझे नाइन क्रेडिट्स बचाने थे, तो मैंने वहाँ पे एक्स्ट्रा क्रेडिट्स कहाँ पे दिए मुझे वो देखना है, बिकॉज नाइन क्रेडिट्स अगर बचते हैं तो फिर हमें यहाँ पे केसरिक विलियम्स मिल सकते थे, ठीक है। बट अभी भाई अभी के लिए मेरे पास सिर्फ साढ़े आठ ही क्रेडिट्स बच रहे हैं, तो ये दिक्कत मेरे साथ हो रही है। और वही है कि कहाँ पे क्रेडिट्स मैनेज किए जाए। तो अभी के लिए हम लोग कैमरन डेलपॉट को ड्रॉप करते हैं और यहाँ पे इमरुल काइस को लेते हैं, एंड देन बॉलिंग सेक्शन में हम लोग यहाँ पे केसरिक विलियम्स को लेते हैं। और गाइस कुछ इस तरीके से हमारी बनेगी टीम, ठीक है। तनवीर इस्लाम पे मैंने थोड़ा सा रिस्क लिया है, देखते क्या ही करते, बट मुझे लगता है कि इफेक्टिव साबित हो सकते हैं। Left arm orthodox spinner friendly pitch रही जो फर्स्ट मैच में थी, तो भैया फिर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, ठीक है। और जो डिफरेंशियल प्लेयर्स मैंने बताया, तस्कीन अहमद का सिलेक्शन कम है, वो एक इंपॉर्टेंट पिक है, उन पर थोड़ा सा फोकस करोगे। बैटिंग सेक्शन में देखो तो महमूद हसन जॉय का बहुत कम सिलेक्शन है, वो एक सॉलिड पिक है। तो ऐसे कुछ पिक्स जो मैंने आपको बताए उन पर फोकस करो और ग्रैंड लीग में ज़रूर उनको ट्राई करना। अब देखो मोइन अली खेलने वाले, तो मोइन अली को वैसे भी पब्लिक ने कैप्टन वाइस कैप्टन करके रखा था, बट उनके खेलने के चांसेस कम है। तो अब बचता कौन है? सुनील नारायण एक सॉलिड पिक रहेंगे कैप्टन वाइस कैप्टनसी के लिए, बॉलिंग के साथ विकेट्स दे सकते हैं।
मुस्तफिजुर रहमान एक सॉलिड पिक है, तो थोड़ा सा देख के चलोगे। इनके अलावा अगर कोई मुझे पूछोगे तो अगर बैटिंग विकेट रही तो ऑब्वियसली फैफ डुप्लेसिस वगैरह ट्राई कर सकते हो। अगर स्पिनर फ्रेंडली पिच रही तो मैं सुनील नारायण को कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी दूंगा मुस्तफिजुर रहमान को। ये हो गए मेरे कैप्टन वाइस कैप्टन। इनके अलावा आप लोग चाहो रवि बोपारा, करीम जनात, इनको भी ट्राई कर सकते हो। अगर सेफ ऑप्शन जाना चाहो तो फैफ डुप्लेसिस वगैरह भी आपके पास अच्छे ऑप्शन है जिनको आप लोग ट्राई कर सकते हो। ग्रैंड लीग में गाइस केसरिक विलियम्स को कैप्टन कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। रवि बोपारा, करीम जनात, सुनील नारायण, मुस्तफिजुर रहमान, ये जो ऑलराउंडर्स है इनको आप लोग ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। अगर स्पिनर फ्रेंडली पिच है, सेकंड मैच में जिस तरीके से पिच थी अगर उसी टाइप की पिच निकल के आती है तो फिर बैटर्स पे रिलाई कर सकते हो, बैटर्स को फेवर करके चल सकते हो। बट दिक्कत क्या है ना कि ये लोग कुछ अपडेट देते ही नहीं, ये कुछ अपडेट प्रोवाइड करते ही नहीं, तो कुछ पता ही नहीं चलता किस तरीके से पिच रहने वाली है। जस्ट हमें जज करके चल जाना होता है और जो भी होता है फिर होता है, तो ये थोड़ा सा देख के चलना। बट मुझे लगता है थोड़ी स्पिनर फ्रेंडली पिच होनी चाहिए इस मैच में, उस हिसाब से मैंने ये टीम बनाई, उस हिसाब से मेरे कैप्टन वाइस कैप्टन रहने वाले हैं। दोस्तों कुछ इस तरीके से हमारी माई इलेवन सर्कल की टीम बनती है, ठीक है। यहाँ पे अगर देखोगे तो मैंने मोस्टली बैटर्स सॉरी ऑलराउंडर्स पे और बॉलर्स पे रिलाई किया है, बिकॉज मुझे लग रहा है कि थोड़ा बॉलर फ्रेंडली पिच आपको देखने को मिल सकती है। कैप्टन वाइस कैप्टन मेरे वही रहेंगे जो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। अब दोस्तों Final Updates के लिए Telegram Channel से ज्वाइन हो जाओ, और आपको पता ही है कि Telegram चैनल्स डिलीट हो रहे हैं ऑलमोस्ट सबके, तो एक main Telegram channel plus new Telegram channel, दोनों Telegram चैनल्स की लिंक आपको कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट में मिलेगी और दोनों में ज्वाइन होने की कोशिश करना। जहाँ पे भी ज्वाइन हो जाओगे बहुत अच्छी बात आपके लिए रहेगी, तो ज्वाइन जरूर हो जाना। दोनों की लिंक्स आपको Telegram कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगी। Thank you so much guys for watching.